हेलो एवरीवन, मैं Anita Thakur, welcome to my YouTube channel. और आज हम लोग पढ़ने वाले हैं class tenth history chapter fourth जो है उसकी फिफ्थ सेक्शन स्टार्ट करें, जिसका नाम है PECULIARITIES OF INDUSTRIAL GROWTH। कि कौन कौन सी अजीब बातें जो हैं या फिर हम लोग बोल सकते हैं कौन कौन सी ऐसी और थिंग्स जो थी वो इंडस्ट्रियल ग्रोथ के टाइम पर हम लोगों को देखने को मिली। सबसे पहली चीज़ यहाँ पर बताई गई है कि यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज जो थी वो ओवरऑल इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन को कंट्रोल कर रही थी, जो कि इंडियाज़ में जितनी भी इंडस्ट्रीज़ लगाई गई थी उन सभी को कौन कंट्रोल कर रहा था, यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज कंट्रोल कर रही थी। और सबसे बड़ी बात, जितने भी यहाँ पर अलग-अलग तरह के प्रोडक्ट्स बनाए जाते, कुछ प्रोडक्ट्स में यूरोपियन मैनेजिंग एजेंसीज जो थी वो बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड थे। उन्होंने क्या करना शुरू किया, यूरोपियंस ने, उनने टी और कॉफ़ी की प्लांटेशंस जो थी वो करवाना स्टार्ट कर दी, स्टैब्लिश कर दी, और उन्होंने लैंड को अपने मतलब लैंड को एक्वायर करना शुरू कर दिया बहुत ही कम दाम में, और उन्होंने अपनी कॉलोनियल गवर्नमेंट के कंट्रोल में उनको रख लिया उस ज़मीन को। उसके बाद हम लोग बोल सकते हैं वो किस किस फील्ड में वो मतलब इन्वेस्ट कर रहे थे, उन्होंने माइनिंग करवाना स्टार्ट कर दिया, इंडिगो जूट की प्लांटेशन करवाना स्टार्ट कर दिया, ठीक है। या फिर हम लोग बोल सकते हैं इंडिगो जूट की प्रोडक्शन, और हम लोग बोल सकते हैं कि उसके कुछ प्रोडक्ट्स बनाने के लिए उनको, अ, इन्वेस्ट करते थे, वो पैसे उनको प्रोवाइड करते थे, ठीक है। देन नेक्स्ट यहाँ पर बताया गया बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स थे जो प्राइमरली कहाँ पर उनकी ज़रूरत होती, वो इंडिया से बाहर उनका एक्सपोर्ट ट्रेड, ट्रेड किया जाता था और उनकी इंडिया में बिल्कुल भी सेल नहीं होती थी, इंडिया पर रिस्ट्रिक्शन लगा दी गई थी। और अब इंडियन बिजनेसमैन जो थे उस टाइम पर जस्ट अभी उन्होंने इंडस्ट्रीज सेट करी थी लेट नाइनटीन सेंचुरी में, तो उन्होंने क्या किया, वो अवॉइड कर रहे थे कि हम लोग कम्पीट नहीं कर सकते, किसके साथ नहीं कम्पीट कर सकते, मैनचेस्टर गुड्स जो कि इंग्लैंड में बनते थे, ठीक है। यूरोपियन इंडस्ट्रीज़ के साथ हम लोग कम्पीट नहीं कर सकते इंडियन मार्केट के लोग, क्योंकि उन्होंने तो अभी मशीनरी लगाई भी नहीं थी, ठीक है। और यहाँ पर ये बताया गया उस टाइम पर ये यार्न था वो इतना इम्पोर्टेंट नहीं था क्योंकि ब्रिटिश इम्पोर्ट इंडिया में नहीं हो रहा था, हम लोग बोल सकते हैं। तो अर्ली कॉटन मिल्स, जो सबसे पहली कॉटन मिल्स लगाई गई इंडिया में, वो बहुत ही मोटा कॉटन यार्न जो था, बहुत ही मोटा, अ, धागा जो थे वो बना रहे थे, वो फैब्रिक का नहीं होता था। और उस टाइम पर जो इम्पोर्ट किया जाता वो बहुत ही सुपीरियर क्वालिटी का यार्न हम बोलो, बोल सकते हैं, थ्रेड बोल सकते हैं उसे, ठीक है। तो अब ये जो धागा बनाया जाता था वो इंडियन स्पिनिंग मिल्स के द्वारा, वो किसके द्वारा बनाया जाता था, वहाँ पर हैंडलूम्स वेवर्स जो थी, हैंडलूम वेविंग जो थी वो करी जाती थी इंडिया में और उसको चाइना में एक्सपोर्ट कर दिया जाता था, ठीक है।
उसके बाद हम लोग बात करें अगर ट्वेंटियथ सेंचुरी के फ़र्स्ट डिकेड की तो बहुत सारी चेंजेस जो थी वो हम लोग को देखने को मिली, जिसने इंडस्ट्रियल सेक्टर को, इंडस्ट्रियल सेक्टर के पूरे पैटर्न को ही चेंज कर दिया। तो वहाँ पर उस टाइम पर स्वदेशी मूवमेंट जो थी वो स्टार्ट हो गई और उसने बहुत ज़्यादा गैदरिंग जो थी वो करवा दी। नेशनलिस्ट मतलब नेशनलिस्ट जो थे उन्होंने बहुत सारे लोगों को मोबिलाइज़ किया, बहुत सारे लोगों को अवेयर किया कि आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोगों को बाइकॉट आंदोलन जो है वो चलाना चाहिए, मतलब बहिष्कार करना चाहिए फॉरेन गुड्स को, फॉरेन क्लॉथ्स को, ठीक है। और इंडस्ट्रियल ग्रुप्स जो थे उन्होंने ऑर्गेनाइज़ किया खुद से कि वो प्रोटेक्ट करेंगे कलेक्टिवली, जो कलेक्टिव इंटरेस्ट के, कि हमारे देश से जितनी भी नेचुरल थिंग्स हैं लाइक फ्लोरा है, फना है, जो भी मतलब रिसोर्सेज हैं यहाँ से एक्सट्रैक्ट करके वो एक्सपोर्ट कर देते हैं, बाहर भेज देते हैं, बट हमारे यहाँ पर इंडिया में उनको सेल भी नहीं करने दिया जाता है, ठीक है। उन्होंने इंडस्ट्रियल ग्रुप्स ने खुद से ऑर्गेनाइज़ किया तो उन्होंने भी रिलीज़ मतलब करना शुरू किया, गवर्नमेंट को प्रेशराइज़ किया, गवर्नमेंट को थोड़ा बताया, उनके खिलाफ आवाज़ उठाई कि जितनी भी आप लोग टैरिफ प्रोटेक्शन मतलब इंक्रीज़ कर रहे हो वो नहीं होना चाहिए, हमें भी कुछ कंसेशंस मिलने चाहिए, मतलब टैक्सेशन को कम करना है, ठीक है। और 1906 में देखा गया ये जो इंडियन धागा था उसका एक्सपोर्ट किसके साथ जो था, चाइना के साथ हो रहा था, वो डे बाय डे डिक्लाइन होना शुरू हो गया, क्योंकि चाइनीज़ और जापानीज़ मिल्स जो थी उन्होंने चाइनीज़ मार्केट में बहुत ज़्यादा मात्रा में गुड्स जो थे वो भेज दिए थे, जिसकी वजह से इंडियन मार्केट जो था वो चाइना में नहीं लग रहा था, ठीक है। और उसके बाद जो इंडस्ट्रियलिस्ट थे, इंडियन इंडस्ट्रियलिस्ट, उन्होंने क्या करना शुरू किया, उन्होंने कहा कि हम लोगों को अपनी प्रोडक्शन को शिफ्ट करना होगा, हम लोग क्लॉथ मतलब यार्न टू क्लॉथ प्रोडक्शन करेंगे। पहले हम लोग सिर्फ धागा बनाते थे, अब हम लोग कपड़ा बनाएंगे। अब कॉटन पीस जो था उसके कॉटन पीस गुड्स जो थे उसकी प्रोडक्शन इंडिया में करी जाने लगी और उसकी प्रोडक्शन जो थी वो 1900 से लेकर 1912 के टाइम पर बहुत ज़्यादा डबल हो गई थी। और अब देखा गया कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर जो था उस टाइम पर INDUSTRIAL GROWTH जो थी वो बहुत ज़्यादा स्लो हो गई थी, क्योंकि बहुत सारे लोग जो थे वो इंडस्ट्रियल, अ, सेक्टर के वो वॉर में बिज़ी थे। और उस टाइम पर वॉर ने क्या किया था, बहुत ही एक ड्रामेटिकल कंडीशन, अ, जो थी वो सिचुएशन क्रिएट कर रखी थी। और ब्रिटिश मिल्स जो थी वो बिज़ी थी, किसमें बिज़ी थी, सिर्फ बा-, वॉर प्रोडक्शन कर रही थी कि ताकि वॉर के टाइम पर जितनी भी नेसेसिटीज़ हैं उनको फुलफ़िल किया जाए, आर्मी की नेसेसिटीज़। मैनचेस्टर इंपोर्ट जो था वो इंडिया में डिक्लाइन हो गया, मतलब कम हो गया मैनचेस्टर गुड्स जो थे।
उनको इंडिया में कम मात्रा में लाया जाने लगा क्योंकि वहाँ पर प्रोडक्शन ही नहीं कम हो रही थी। तो सडनली हम लोग बोल सकते हैं इंडियन मिल्स जो थी उनका होम मार्केट जो था उसमें उसकी सप्लाई होना स्टार्ट हो गई बहुत ज़्यादा मात्रा में, ठीक है। और वॉर जो थी वो लंबे समय तक चलती रही। इंडियन फैक्ट्रीज जो थी वो सप्लाईज पर ही डिपेंड थी, ठीक है। तो उन्होंने कुछ हद तक वॉर नीड्स को भी फुलफ़िल किया, लाइक जूट बैग्स बनाए, क्लॉथ्स बनाए जिससे वो आर्मी यूनिफॉर्म बना सके, टेंट्स बनाए, लेदर बूट्स बनाए जा रहे थे, हॉर्स और म्यूल सैडल्स बनाए जा रहे थे जो मतलब जो भी जानवर वगैरह वॉर टाइम पर यूज़ किए जाते हैं फॉर मतलब उस टाइम पर तो इतनी ज़्यादा टैंक्स वगैरह नहीं होते थे, तो उस टाइम पर यही चीज़ें जो थी उनके कॉस्ट्यूम्स वगैरह बनाए जाने लगे और बाकी वाले आइटम्स बनाई जाने लगी जो वॉर टाइम पर यूज़ेबल थी। न्यू फैक्ट्रीज़ जो थी वो सेट करी जा रही थी और जो पुरानी थी उनको बहुत ज़्यादा मल्टीपल शिफ्ट में लगाया गया। और उसके बाद हम लोग बोल सकते हैं बहुत सारे न्यू वर्कर्स जो थे उनको रोज़गार मिला और हर एक पर्सन जो था वो लंबे समय तक, ज़्यादा देर तक जो था वो काम करता था, बहुत ज़्यादा आवर्स तक, बहुत ज़्यादा घंटों तक काम करता था। अब वार ईयर्स चल रहे थे तो इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन जो थी इंडिया में बहुत तेज़ी से इंक्रीज़ हो रही थी। तो वॉर के बाद क्या हुआ, जैसे ही मैनचेस्टर जो थे अब वो इतनी तेज़ी से तो रिकैप्चर कर नहीं सकते थे जो उनकी पुरानी पोजीशन थी एट द वर्ल्ड मार्केट, वो गेन नहीं कर सकते थे क्योंकि इंडियन मार्केट ने उसके प्रोडक्ट्स की हम लोग बोल सकते हैं कि पीछे मार दिया था। इंडियन मार्केट बहुत आगे निकल चुका था वॉर टाइम पर, ठीक है। तो अब मॉडर्नाइज और यूएस के साथ तो वो कम्पीट कर नहीं सकता था, कौन नहीं कम्पीट, मतलब यूएस, जर्मनी, जापान के साथ जो था वो बिल्कुल कम्पीट नहीं कर सकता था। और ब्रिटेन की जो इकोनॉमी थी वो बहुत ज़्यादा उसकी खस्ता हालत हो चुकी थी क्योंकि वॉर में वो इतनी देर तक लड़ता रहा, जिसकी वजह से वो बहुत ज़्यादा इनसफिशिएंट या इनकैपेबल हम लोग बोल सकते हैं, वो इतनी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन नहीं कर सकता था। कॉटन प्रोडक्शन जो थी वो कोलैप्स हो गई, डिक्लाइन हो गई, ख़त्म हो गई पूरी तरह से। जो कॉटन एक्सपोर्ट होता था कपड़े का ब्रिटेन का, वो बिल्कुल ख़त्म हो गया, बिल्कुल फेल डाउन हो गया। और जो भी कॉलोनीज़ लगाई गई थी, लोकल इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे उन्होंने बहुत तेज़ी से क्या करना शुरू कर दिया, अपनी एक पोजीशन जो थी वो बना ली। और सब्सिट्यूटिंग मतलब फॉरेन मैन्युफैक्चरिंग, इसका मतलब हुआ कि उन्होंने सब्सिट्यूट करना शुरू कर दिया जो फॉरेन मैन्युफैक्चरर्स थे उनके साथ, और अपनी एक होम मार्केट जो था उसके लिए एक प्लेस जो था उन्होंने गेन कर लिया। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर किसी भी तरह की क्वेरी होती है, कोई भी डाउट है तो please ask me any time. So thanks for listening and may God bless you all.